schezwan fried rice बनाने के लिए सबसे पहले आप लगभग 300 ग्राम चावल को आधे घंटे तक पानी में भिगो के रख दें। यहाँ मैंने बासमती चावल का यूज़ किया है, आप चाहे तो सेला या पुलाव चावल का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसे किसी भगोने या कढ़ाई में उबाल लेंगे। यहाँ पे मैंने कढ़ाई का यूज़ किया है, जिसमें मैंने लगभग दो लीटर पानी में अपने सभी चावलों को डाल दिया है। ध्यान रखें, चावल को लगातार चलाते रहें, वरना ये टूटने लगेंगे। आप इसको लगातार मीडियम फ्लेम पे चलाएं। ध्यान रखें, गैस हमेशा मीडियम फ्लेम पे ही रहे, ज़्यादा हाई या लो फ्लेम पे ना रहे। अब हम इसमें दो छोटे चम्मच सफ़ेद नमक डालेंगे, जिससे हमारे चावलों में चमक और ये चावल खिले खिले रहें। आप इसे लगातार चलाते रहें। अब हम अपनी सभी वेजीज़ को कट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज़ के शिमला मिर्च लिए हैं, जिसे मैंने लंबे लंबे काटने के बाद छोटे छोटे हिस्सों में काट लिया है। अब हम इसमें छोटे छोटे लहसुन को काट लेंगे। यहाँ पे मैंने तीन से चार कलियाँ लहसुन की ली हैं। अब आप इसमें गाजर काट लें। यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ का गाजर लिया है, अगर आप और डालना चाहते हैं तो और डाल सकते हैं। अब हम इसे छोटे छोटे हिस्सों में काट लेंगे। सब्जियाँ आप अपने पसंद की कोई भी डाल सकते हैं, ये कोई ऑप्शनल है। अब हम इसमें छोटे छोटे प्याज डालेंगे। यहाँ पे मैंने चार मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं। अब हम अपने चावल को चेक कर लेंगे। यहाँ हमारे चावल पक चुके हैं। अब हम इसको चलनी में या झरने में छान लेंगे, जिससे इसका पूरा पानी अलग हो जाए। ध्यान रखें, चावल होते ही इसे तुरंत छान लें, वरना ये पानी सोख लेगा, जिससे हमारे फ्राइड राइस बिल्कुल चिपके चिपके बनेंगे। आप इसे अच्छे से थाली में फैला लें। इसके बाद हम अपने सभी वेजीज़ को एक साइड एक प्लेट में रख लेंगे, जिससे इसे बनाने में आसानी हो। इसके बाद आप अपने कढ़ाई या पैन को गरम कर लें। यहाँ पे मैंने कढ़ाई गरम कर ली है। अब हम इसमें चार बड़े चम्मच Refined oil डालेंगे। अगर आप चाहते हैं इसे सरसों तेल में भी बना सकते हैं, ये उसमें और भी अच्छा लगता है। इसके बाद हम इसमें सबसे पहले लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। ये पेस्ट मैंने घर पे बनाया है, अगर आप रेडीमेड पेस्ट डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। इसे अच्छे से चला लें ताकि ये जले नहीं। गैस मीडियम फ्लेम पे ही रखें।
ज़्यादा हाई या लो फ्लेम पे बिल्कुल ना रखें। अब हम इसमें अपने बारीक कटे हुए लहसुन डाल लेंगे। अगर आप लहसुन खाते हैं तो बिल्कुल डालिए, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इसके बाद आप अपने गाजर को डालें। ध्यान रखें पहले प्याज बिल्कुल ना डालें, गाजर को पकने में थोड़ा समय लगता है, इसीलिए आप पहले गाजर डालें जिससे ये हल्के नरम हो जाएं। ध्यान रखें सब्जियां बिल्कुल भी चिपके नहीं, क्योंकि इसमें हमने अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है, वरना वो जल जाएगा। इसके बाद आप अपने बारीक कटे हुए प्याज डाल दें। आप सब्जियों को लगातार चलाते रहें और गैस मीडियम फ्लेम पे ही रखें। इसके बाद आप अपने शिमला मिर्च डाल दें। आप इसमें हरे मटर, गोभी ये सब्जियां भी डाल सकते हैं। सब्जियां बिल्कुल आपके ऊपर हैं, आप जो सब्जी पसंद करते हैं वो सब्जी डाल सकते हैं। इसके बाद आप इसमें लंबी हरी मिर्च कटी हुई डाल दें। अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो ज़्यादा मिर्ची डाल लें। यहाँ पे मैंने तीन मिर्चियों को लंबे लंबे काट के डाला है। अब आप इसमें नमक स्वाद अनुसार डालें। ध्यान रखें हमने चावल में भी नमक डाला था तो नमक ज़्यादा ना हो। इसके बाद आप अपने मसालों को डालेंगे। यहाँ पे मैंने चिंग्स का schezwan fried rice masala use किया है। अगर आप चाहें तो मैगी का मैजिक मसाला भी यूज़ कर सकते हैं, उसमें भी ये बहुत टेस्टी लगता है। मसालों को चिपकने बिल्कुल ना दे, आप इसे लगातार चलाते रहें। हल्का सा तेल छोड़ने के बाद आप इसमें अपने उबले हुए चावलों को डाल देंगे। यहाँ देखिए हमारे चावल बिल्कुल अलग-अलग खिले हुए हैं। चावल को फैला कर ही डालें। अब आप इसे अच्छे से टॉस कर लें या फिर करछी या पौने से चला लें। चावल हमेशा हल्के हाथों से ही चलाएं, वरना ये टूट जाएंगे और सौगी सौगी लगेंगे। हमारे सारे चावल अच्छे से मसाले में मिक्स हो जाएं। यहाँ पे देखिए इसका कितना सुंदर और प्यारा कलर आया है। आपको इसी तरीके से चावल पकाने हैं। ध्यान रखें चावल पकाने का इसमें बहुत बड़ा महत्व है। अगर आप चावल अच्छे से नहीं पकाएंगे तो आपका पूरा इसे सर्विंग प्लेट या बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। आप इसे किसी शेजवान सॉस के साथ या फिर पनीर चिल्ली के साथ भी सर्व कर सकते हैं। आप इसे चाहे तो ऐसे भी खा सकते हैं, ये बहुत टेस्टी लगता है।
तो यहाँ पे हमारी Restaurant वाली schezwan fried rice तैयार हो चुकी है। आप इसे घर पे ज़रूर बनाएं। आप बाहर का Restaurant वाला फ्राइड राइस बिल्कुल भूल जाएंगे। ऐसी और रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें Katy Anursh. Thanks for watching.